नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्ट जेडी और जेडी भाई आपको आज इस वीडियो के अंदर रोहिनी का मास्टर प्लान एक्स्टेन करने वाले हैं रोहिनी किस हिसाब से बसी हुई है रोहिनी के अंदर कितने सेक्टर्स डेवलप हो चुके हैं कौन से sectors के अंदर आपको आज builder floor लेना चाहिए, कौन से sectors के अंदर आपको investment करनी चाहिए for appreciation और for rental income. So guys, इस वीडियो में आपको ये सब चीजे की clarity मिलने वाली है. So make sure इस वीडियो को आप अंतर तक जरूर देखिएगा because this video is going to give you so much clarity or investment in ruining. So guys, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है, तो subscribe button दबाना ना भूले. So guys, starting from Madhubanchok, this is our Madhubanchok, ये हम लोगों की outer ring road है, जो guys connecting from Piragadi and going towards Janakpuri and GT Karnal Road. Bypass वाली road जो है, वो guys हम लोगों की ये road है. Rohini is starting from Madhubanchok and ending till Rohini sector 36.5 huns helipad. Guys, ये हम लोगों का proper metro channel है, जहाँ पर Madhubanchok पर हम लोगों का पितम पूरा metro station है, फिर next Rohini East है, फिर Rohini West है, then this is Ritala metro station. Ritala metro station पर आज तक हम लोगों की metro आ चुकी है and इसके बाद each and everything is planned and proposed. दोस्तों, अगर हम developed sectors की बाद करें, तो guys, Madhubanchok से Ritala तक सारे sectors हम लोगों के developed है, जिसमें sector 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 10 sector guys purely commercial है, जहाँ पर crown plaza, shopper stock, city center, जैसे commercial outlets, commercial malls खुले होए हैं. So guys, still Ritala, यहाँ पर each and everything is already developed और 15, 16, 17, 11 sector भी completely developed है, जहाँ पर 26 meter, 32 meter, 48 meter, 60 meter, 120 meter, 90 meter, और 1500 meter, 200 meter, 300 meter तक के plots की dimensions available है, फिर guys हम Ritala Metro station से आगे चलते हैं, तो Ritala Metro station से दोईनी सेक्टर 23, 24, 25, Metro channel की belt पर ही पड़ता है, and till here, Metro is confirmed की Metro यहाँ तक definitely आएगी, इस chalk तक Metro definitely आएगी, and this chalk is known as अशोग चोग, तो अगर हम Ritala Metro station से अशोग चोग तक की बात करें, तो यहाँ पर 23, 24, 25 सेक्टर लगते हैं, जो अगेन एक सेक्टर, 80 to 85% develop हो चुके हैं, और आज की date के अंदर, सारी Public Facilities, Public Transport Facilities, Connectivity, Each and Everything is there, और आज की date के अंदर, यहाँ पर बहुत अच्छा scope है, और Investment, As per Rental Point of View, या फिर आप अपना घर लेने का प्लान कर रहे हैं, तो गाइस 23, 24, 25 सेक्टर अब डेवलप हो रहे हैं, फिर अगर हम थोड़ा सा गाइस पीछे जाएं, तो 20, 21, 22 सेक्टर भी, हम लोगों के डेवलप हो रहे हैं, लेकिन जो अगर हम connectivity की बात करें, तो जो मंगोल पूरी से होते हुए, पूट खला से निकलते हुए, ये जो roads connect कर रही हैं, ये 20, 21, 22 सेक्टर को connect करती हैं, वाइस सेक्टर इस नोन पर महराजा अग्रसें कॉलेज, आज महराजा अग्रसें इंटरनाशनल हॉस्पिटल, सो 2021, 22 मेट्रो चैनल से थोड़ा सा हट की हैं, जैसा कि आप की प्लान पर देख पा रहे हैं, फिर यहां तक जैसा कि मैंने आपको बताया, everything is developed, तो गाइस इस चैनल के बाद, इस 80 मिटर रोड के बाद अगर हम बात करें, जो आप यह 80 मिटर रोड देख रहे हैं, इससे पहले तो developed हो चुके हैं और developed हो रहे हैं, अगर आप इसके बाद की बात करें, तो इस सक्तर्स आर नोन आज रोईनी एक्सचेंशन सेक्टर्स, जिसमें रोईनी सेक्टर 27, 28, 29, 30, 31, 31 is unallotted, देन 32, जिसमें ग्रूप आउसिंग आ रही है, हाई राइस सोसाइटी की, 33 is again unallotted, 34, 35, 36, 37, and 38, यह रोईनी एक्सेंशन के सारे प्लोट्स हैं, जहां पर वी आर एक्सपेक्टिंग, 27, 28, 29, 30, are the major sectors for short term appreciation as well as investment point of view, दोस्तों यह सब DDA के सेक्टर्स हैं, और DDA के सेक्टर्स के अंदर bank loan facility बहुत easily available है, जो guys 27, 28, 29, 30, future next short term के अंदर यहां होने वाल है, यहां पर आपको investment करने पर बहुत short term के अंदर return भी मिलेगा, और अगर आप residence लेने का plan कर रहे हैं, रोहिणी जैसी prime location के अंदर, within 3 to 5 years, so guys this, this, this and this location is for you, इसके बाद guys हम लोग master plan की बात करें, तो metro यहां तक तो अशोग चोग तक आनी है, अगर हम अशोग चोग से right लेते हैं towards 80 meter road, तो यह 80 meter road पे महादेव चोग आता है, and this black road, black road that you are seeing over the key map, this is connecting समयपूर बादली, and यह Delhi Technical University होते हुए, बावाना और चंडी road माना जाता है, जो directly बावाना, UER2 को connect करता है, बावाला विलिच को connect करता है, So guys again, this is also the road which is giving a good connectivity for Rohini, because यह 11, 15, 16 को भी यह road connect करता है, So guys, 39 D block, 30 C block, 29 D1, D2, D3, 30 C1, C2, 34, 35, 36, 37, 38 C block is completely extension area, जहाँ पर आज की date के अंदर complete plotting है, complete raw land है, and यहाँ पर सिर्फ अभी trading चल रही है, there is no as such builder, 28, 27, 39, 30 sector के अंदर builder, कई locations के अंदर enter कर चुके हैं, और कई के अंदर बहुत ही जल्द आपको, बहुत ही तेजी के साथ development होते हैं, definitely दिखेगी, because यह allotment, this allotment, 39, B block, A block, 30, A block, 28, whole and 27, यह 2002 से लेकर, 2004 पांस तक के allotment है, so guys, this is completely investment land, जहाँ पर आज आप invest करते हैं, तो आपको लंबे समय के लिए, रुकना पड़ेगा, और आज की date के अंदर, rates भी यहाँ पर काफी appreciate हो चुके हैं, जैसे की हमने आपको पहली वीडियो में भी बताया, कि investment के लिए 27, 28, 29, 30 सेक्टर, बहुत ही शांदार सेक्टर है, और यह एक extension area है, यहाँ पर minimum 15 years का time span आपको देना पड़ेगा, और guys, यह हम लोगों का UER2 है, connecting from Sonipat and going towards Dwaraka Guru Gram, this is our 100 meter wide road, जो Delhi की 3rd ring road होने वाली है, so guys, मदुबन चौक के बाद, रोहिनी की जो नहीं शुरुआत होगी, that will be Pawan Huns Helipad, and guys, अब लोगों के mind में हैं कि 34, 35, 36, 37 सेक्टर UER2 चानल पर completely touch करते हैं, guys, अगर हम UER2 से देखें, तो UER2 के ही connecting road पर, chapter 27, 28, 29, 30 भी लगते हैं, तो जैसा कि हमने आपको अपनी पुरानी वीडियो में बताया है, कि अगर आप investment करते हैं, तो जो appreciation का return on investment आपको मिलेगा, या आप rate inflation देखेंगे, वो आपको incomplete sectors में देखेंगा, ऐसा नहीं है कि आपको in sectors में मिलेगा, इन में नहीं मिलेगा, और guys, this is completely safe, बहुत ही शांदार and definite return investment है, because this investment is going to be the game changer, so guys, this was all about Rohini master की plan, अगर आपको कोई भी mind में query हो, या आप Rohini के अंदर investment करने का plan कर रहे हैं, so guys, the best time is now, because property के अंदर enter और exit करने का, कोई भी एक definite time नहीं होता, because चीज़े जिसे आप decision ले रहे हैं, उस दिन हमेशा आपको property महंगी लगेगी, लेकिन अगर आपके अंदर patience है, तो you can inflate and feel the value of appreciation in the property, because property is the name of patience, जो जितना ज़्यादा patience रखेगा, वो इतना ज़्यादा property के अंदर कमाएगा, so अगर आप Rohini जैसी prime location के अंदर, Asia की biggest colony के अंदर, कुछ rental generate करने का plan कर रहे हैं, या फिर आप raw land के अंदर invest करके, अपने पैसे को multiply करने का plan कर रहे हैं, आपकी investment safe हो जाए, so guys screen पर दिये गए number पर, अभी call करें and contact your own JDY, guys we always say in our video, intent is not to give you the property, intent is to understand your vision, and vision understand करने के बाद, आपके पैसो को एक सिफिस्ट जगा पे लगवा कर, आपके पैसे को आगे बढ़ाना, because again your one deal is not our bread and butter, but आप से एक relation बनाना, is the ultimate goal and ultimate motive of your own JDY, so guys thanks for watching this video, thanks for being so patient, mind में किसी भी तरीकी की कोई भी query हो, so guys screen पर दिये के number पर अभी call करें, because शायद एक decision, only one decision can change your whole life, and property से, real estate से, लोगों की life बदली है, because again I am reiterating, this is DDA sector, this is registry वाला sector, यहाँ पर bank loan भी मिलता है, यहाँ पर एक अच्छी gentry भी रहती है, यहाँ पर यह एक ऐसी call नहीं है, रोही नहीं, जहाँ पर पहले सारी public facilities आती है, then लोग आते हैं, this is not the GPA land, this is not the Laldora land, this is completely registry वाली land, so guys, choose your investment now with your JD भाई, अगर अभी तक आपने मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाकर और पर क्लिक करिए, और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो जल्दी से लाइक का बटन दबाकर, जे डी भाई और खूर सरा प्यार दीजिए